दोस्तों आज की इस वीडियो में जिस बाइक के बारे में बात करने वाले हैं यह काफ़ी इंटरेस्टिंग है। आज हमारे पास बाजाज की मोस्ट पॉपुलर स्पोर्ट्स सेगमेंट की best bike Pulsar 150 twin disc. Twin disc के अंदर अगर बदलाव आए और मैं अपने कस्टमर्स और अपने मैकेनिक भाइयों को इसके बारे में डिटेल शेयर ना करूं, ये काफ़ी बड़ी गलती होगी। अभी देखें इसके अंदर स्टिकर्स में, इसके ग्राफिक्स में, फ्यूल टैंक पे लगा ये 150 का लोगो, इससे आपको क्लियरली पता चल रहा होगा कंपनी वालों ने इसके अंदर बड़ा चेंज लाया है। अगर देखें बैक साइड पे आपको ट्विन डिस्क का एक स्टिकर देखने को मिलेगा। यहाँ पे फ्यूल टैंक के कैप पे अगर दिखा दूं तो यहाँ पे आपको E20 का एक लोगो देखने को मिलेगा। आज की इस वीडियो में एकदम डिटेल में बेसिक से समझेंगे। शुरू करेंगे एकदम फ्रंट से रियर तक जाएंगे, इसका फ्यूल टैंक खुलेगा, इसके लेफ्ट हैंड साइड का राइट हैंड साइड का पैनल खुलेगा, पूरी तरह से सीट को ओपन करेंगे और बड़ा जो चेंज है ना उसके बारे में कवर करने वाले हैं। तो इससे पहले आपने जितनी भी वीडियो देख ली ना ट्विन डिस्क के 150 के अंदर जो चेंज आए हैं, तो बाहर ही बाहर आपको स्टिकर दिखा दिया गया, थ्री डी लोगो दिखा गया दिया गया और मीटर के अंदर कुछ जो बड़े बदलाव हैं उसके बारे में आपको शेयर कर दिया गया। बट आपको पता है जब भी मेरे पास ऐसी गाड़ियाँ आती है E20 की तो मैं अंदर की डिटेल शेयर करता हूँ, ताकि कोई भी ऐसा कस्टमर अगर डिसाइड कर रहा हो 150 लेने को तो उसको अंदर क्या क्या ऐसी चीज़ें मिलेगा वो मैं डायरेक्टली वीडियो में बता देता हूँ। क्या क्या इसके ब्रेकिंग सिस्टम में, इसके टायर में, इसके इंजन में, इसके अंदर के वायरिंग में, इसके थ्रोटल बॉडी में, अंदर के मैकेनिज्म में क्या क्या बदलाव है वो सारी चीज़ें बताएंगे, ताकि ये हो कि उनको सिर्फ ग्राफिक्स के चेंज को लेकर ज़्यादा एक्स्ट्रा प्राइस पड़े या फिर उनको जो कन्फ्यूजन ना हो बाइक को लेते समय। तो एक बार आप इसका जो कंप्लीट लुक देख लें ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो इसे परचेज़ करने में। देख लें कंप्लीट इसका जो हेडलाइट वगैरह जो हेलोजन में है वो तो कवर करेंगे ये सारी चीज़ों को। एक बार आप चारों तरफ से देख लें। 150 का एक स्टिकर आपको लेफ्ट हैंड साइड भी मिलेगा, एक यहाँ पे टेल पैनल में, एक राइट हैंड साइड उधर से मिलेगा, यहाँ पे E20 मिलेगा। ये ऊपर ऊपर का आप चेंज देख लें। यहाँ पे देखें ये इंजन गार्ड लगा हुआ है, सारी चीज़ें आपने देख लिया। चलिए अब डिटेल में शेयर करते हैं अंदर के मैकेनिज्म को। शुरू करेंगे एकदम बेसिक से। तो देखें यहाँ पे आपको एक डिस्क प्लेट देखने को मिलेगा और अंदर आपको एक सेंसर प्लेट देखने को मिलेगा। यहाँ से इसके HECU यानी हाइड्रोलिक इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल यूनिट को सिग्नल मिलता है कि हमारी गाड़ी की स्पीड कितनी है, और ये जो VS sensor है यहाँ से डेटा कलेक्ट करके इस जगह से वायर जाता है और यहाँ पे अंदर जो है ना फ्यूल टैंक के नीचे लगा हुआ है इसका HECU hydraulic electronic control unit का काम होता है कि गाड़ी का जो है ABS को काम करवाना, तो यहाँ से जो है डेटा कलेक्ट करके ये HECU के पास भेजता है। इंडोरेंस का इसके अंदर जो है शॉकर लगा हुआ फ्रंट का, ये आपको एक राइट हैंड साइड पे एक लेफ्ट हैंड साइड पे रिफ्लेक्टर देखने को मिलेगा। यहाँ पे इस गाड़ी का डिस्क कैलिपर लगा हुआ है, इसके अंदर आपको एंडोरेंस का टायर मिलेगा जिसका मैन्युफैक्चरर TVS है। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे आपको इसके अंदर जो है कार्बन फिनिश का एक मडगार्ड देखने को मिलेगा ऊपर आपको इसके अंदर हैलोजन हेडलैम्प देखने को मिलेगा। ट्विन डिस्क के अंदर बदलाव तो आ रहे हैं बट काफ़ी स्लोली बदलाव है। इतने धीरे धीरे अगर बदलाव करेंगे तो गाड़ियाँ का जिस तरह से अभी कंपटीशन है मार्केट में, हमारे जो कस्टमर्स हैं वो दूसरे के तरफ अट्रैक्शन उसका जाएगा और गाड़ी दूसरी खरीद लेंगे। तो अभी भी इसके अंदर आपको हैलोजन हेडलैम्प देखने को मिलेगा। यहाँ पे एक बाजाज का three D logo, right hand side पे वह लुमिनिक्स का इसका जो है फ्लेक्सिबल इंडिकेटर और लेफ्ट हैंड साइड भी फ्लेक्सिबल इंडिकेटर आपको देखने को मिलेगा। ग्राफिक्स के अंदर देखें तो फ्रंट से आपको कोई भी ऐसा चेंज देखने को नहीं मिलेगा। जैसे ही लेफ्ट हैंड साइड मोड़ेंगे तो यहाँ पे आपको इसका चार्जिंग पोर्ट देखने को मिलेगा, जहाँ से आप जो है अपने मोबाइल को या कोई भी ऐसे इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट को चार्ज कर सकते हैं। इस तरह से ये जो पूरी तरह से कवर है, जिससे आपका गाड़ी जो है एकदम सेफ रहता है। जब भी आप हाई प्रेशर का उपयोग करते हैं आपकी गाड़ी जो है वॉशिंग के दौरान एकदम प्रोटेक्ट रहती है। लेफ्ट हैंड साइड अगर देखेंगे तो यहाँ पे आपको इसका एक बड़ा सा स्विच असेंबली देखने को मिलेगा, जिसके अंदर काफ़ी चेंजेस हैं। अगर देखें तो यहाँ से आप इसको हाई बीम पे शिफ्ट कर सकते हैं, लो बीम पे शिफ्ट कर सकते हैं और यहीं से आप पास के लिए इसे इंडिकेट कर सकते हैं। साथ ही अगर देखें तो यहाँ पे आपको एक मोड का बटन दिया जाएगा, इससे आप पूरे इसके कंसोल को जो है ना कंट्रोल कर सकते हैं इसी एक बटन से, क्लियर, जिसके बारे में अभी आगे बात करेंगे। यहाँ पे अगर नीचे देखेंगे तो एक इंडिकेटर का जो है बटन देखने को मिलेगा, आप लेफ्ट राइट इसे यूज में ला सकते हैं, जैसे यूज हो जाए आप इसे ऐसे प्रेस करके बंद कर सकते हैं। नीचे अगर देखें तो नॉर्मल सा आपको एक हॉर्न का बटन देखने को मिलेगा। राइट हैंड साइड स्विच में देखेंगे तो आपको यहाँ पे एक किल स्विच देखने को मिलेगा, जिससे आप अपनी गाड़ी के इंजन को ऑन और ऑफ कर सकते हैं। नीचे अगर देखें तो आपको सेल्फ स्टार्ट बटन देखने को मिलेगा और जैसे ही इसकी इग्निशन को ऑन करेंगे तो सबसे प्लस पॉइंट क्या है कि गाड़ी स्टार्ट होते ही सभी में आपको लाइटिंग जो है ग्लो करना शुरू हो जाएगा, हॉर्न का हो या फिर इधर हो या फिर सेल्फ का हो या ऊपर हो, हर जगह पे आपका जो है लाइट ग्लो करेगा। जैसे हम थोड़े आगे की ओर बढ़ेंगे तो ट्विन डिस्क के अंदर सबसे बड़ा बदलाव अगर देखें तो इसके मीटर के अंदर है। अब मीटर आपको पहले वाला बढ़िया दिखता था या अब बढ़िया दिखता है, या आप हमें कमेंट करके बताइए। चलिए सबसे पहले इसके अंदर जो स्क्रेच कवर है, प्रोटेक्शन कवर है, इसे हम यहाँ से रिमूव कर लेते हैं ताकि क्लियर व्यू जो है आपको मिल सके। यहाँ पे मैं पहले बता दूं, इसकी डिटेल देने से पहले मुझे इसके अंदर जो पहला डिसएडवांटेज लगा ये कि इसके अंदर अभी भी गियर शिफ्ट इंडिकेटर दिया नहीं गया है, तो ये थोड़ी सी डिसएडवांटेज है। अगर आप डिजिटल मीटर दे ही रहे थे तो यहाँ पे गियर इंडिकेटर एकदम देना जरूरी था। देखिए अभी न्यूट्रल से मैं गियर में शिफ्ट कर रहा हूँ तो ये लाइट तो बंद हो जा रहा है, बट गियर का इंडिकेटर हमें कहीं पे भी देखने को नहीं मिल रहा है। अभी देखें जैसे मैं लेफ्ट हैंड साइड के इंडिकेटर को प्रेस करता हूं तो यहाँ पे एक आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगा, राइट हैंड साइड पे प्रेस करता हूं तो यहाँ पे इन्फॉर्मेशन मिलेगा। अभी मैं आपको बताता चलूँ, सिर्फ मीटर तक सीमित हमारी वीडियो नहीं रहेगी, अभी आप एंड तक बने रहेंगे। टैंक वगैरह खोलना बाकी है, सीट वगैरह खोलना बाकी है, काफ़ी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन आपको अंदर दूंगा। ऊपर अगर देखें तो आपको आरपीएम मीटर देखने को मिलेगा इस जगह पे।
जस्ट अगर नीचे देखें तो यहाँ पे आपको फ्यूल लो इंडिकेशन का सिंबल आपको देखने को मिलेगा, यानी फ्यूल लेवल हमारी गाड़ी यहीं से शेयर करेगी। लेफ्ट हैंड साइड अगर देखें तो यहाँ पे आपको न्यूट्रल का एक सिंबल देखने को मिलेगा। जस्ट उसके नीचे आपको हाई बीम लो बीम का जो ये पास लाइट का जो सिंबल है ये आपको ग्लो करता हुआ दिखेगा। जैसे थोड़ा सा हम आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे आपको टाइम देखने को मिलेगा और थोड़ा सा उससे जैसे आगे बढ़ेंगे तो वहाँ पे आपको साइड स्टैंड का भी एक, देखिए मैं जैसे इसे लगा रहा हूँ ना, तो साइड स्टैंड का भी एक जो ये फीचर यहाँ पे दिया गया, काफ़ी अच्छी फीचर है, इससे एक्सीडेंट के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। यहाँ पे आपकी गाड़ी की स्पीड शो करेगी, कितने किलोमीटर पर आवर की स्पीड से आपकी गाड़ी चल रही है। ये आपका ओडो है जहाँ पे आपका टोटल कैलकुलेट होगा कि आप गाड़ी को कितना रन कर चुके हैं। बाकी इसके अंदर एक ट्रिप ए का फीचर मिलता है और उसके बाद अगर आपको मैं दिखाते चलूँ तो ट्रिप बी का भी इसके अंदर है। और उसके बाद यहाँ पे आपको ब्लूटूथ की फैसिलिटी मिलेगी और इसके अंदर कई सारे एक्स्ट्रा फीचर्स आपको देखने को मिलेगा, जिससे पता चलेगा कि आपकी गाड़ी जो है कितने किलोमीटर पर लीटर आपकी जो है माइलेज निकाल के दे रही है और दूसरा डिस्टेंस आपकी गाड़ी कवर करके देगी कि आपकी गाड़ी के अंदर जो फ्यूल है उससे आपकी गाड़ी कितनी दूर चल सकती है। राइट हैंड साइड में अगर देखेंगे तो एबीएस वाली गाड़ी है, तो यहाँ पे आपको एबीएस का एक लोगो देखने को मिलेगा, एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम का। जस्ट उसके नीचे अगर आपको देखें तो यहाँ पे आपको एमआईएल यानी माल फंक्शन इंडिकेटर लैंप का भी एक आपको एरर देखने को मिलेगा। चाबी स्विच के अंदर से मैं अगर चाबी को निकाल के दिखाऊं तो इसके अंदर आपको कुछ ऐसा खास बदलाव देखने को नहीं मिलेगा। यूनो मिंडा इसका मैन्युफैक्चरर है, जो काफ़ी पुराना चाबी की के अंदर भी जो देखें वो उसी तरह से आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखें टैंक के ऊपर आपको जैसे ही आप देखेंगे E20 का जो है स्टिकर देखने को मिलेगा। इसके लेकर भी काफ़ी सारे हमारे मैकेनिक भाई कंफ्यूज रहते हैं, तो आपको बताते चलूँ इसके अंदर जो है ना आप पेट्रोल के अंदर 20% जो है एथनॉल मिक्स करके गाड़ी को चला सकते हैं, इसलिए E20 इसका नाम दिया गया है। ये स्टिकर अभी जा नहीं रहा, चलिए मैं इसे अच्छे से निकालता हूँ। जैसे ही नीचे आएंगे pulsar का आपको थ्री डी लोगो देखने को मिलेगा और ग्राफिक्स के अंदर देखें जो अट्रैक्शन ला रहा है वो ला रहा है ये 150 का स्टिकर। ये पहले सिर्फ पीछे के टेल पैनल में होता था, बट ये टैंक के अंदर जो आया है ना जब से काफ़ी अट्रैक्ट कर रहा है हमारे कस्टमर्स को, और जो यंग जनरेशन है ना इसके इसको देख के ही गाड़ी को परचेज़ कर लेंगे, क्योंकि इससे हमारी गाड़ी काफ़ी बल्कि बल्कि सी लग रही है। स्टिकर और ग्राफिक्स में ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, चलिए नीचे चलते हैं। यहाँ पे आपको लेफ्ट हैंड साइड पे एक आपको हॉर्न देखने को मिलेगा, सेम इसी तरह से आपको एक राइट हैंड साइड पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे अगर देखें तो आपको अनहीटेड ऑक्सीजन सेंसर देखने को मिलेगा। इसका काम है कि अनबर्न फ्यूल अगर इसके एग्जॉस्ट साइड से निकल रहा हो तो यहाँ से ये सिग्नल प्रोवाइड कर देता है ईसीयू को, और उस हिसाब से हमारी गाड़ी का एयर और फ्यूल का मिश्रण परफेक्ट तरीके से होता है। यहाँ पे अगर मैं दिखाऊं तो राइट हैंड साइड पे आपको, लेफ्ट हैंड साइड पे आपको एक स्पार्क प्लग का कैप देखने को मिलेगा, और आपको पता है कि इसके अंदर DTSI का इंजन मिलता है, तो मैं एक बार देख लूँ कि डी टी एस आई को एक बार बदलाव कर दिया था कंपनी वालों ने। जी नहीं, इसके अंदर बदलाव नहीं है। राइट हैंड साइड पे जो है अभी भी इसके अंदर डी टी एस आई यानी डिजिटल ट्विन स्पार्क का इंजन मिलता है। लेकिन एक चूक मैं यहाँ पे देख रहा हूँ, क्लच कवर पर पहले या मैग्नेट कवर पर दोनों जगह पे डी टी एस आई लिखा होता था, डिजिटल ट्विन स्पार्क बोल के। बट इसके अंदर से देखें डिजिटल ट्विन स्पार्क का जो एक लोगो होता था उसे हटा दिया कंपनी वालों ने, बट अभी भी इंजन डिजिटल ट्विन स्पार्क का उपयोग में ला रहे हैं। pulsar के अंदर बीच में 125 के अंदर क्या कर दिया था कंपनी वालों ने, सिर्फ सिंगल स्पार्क प्लग दिया था और उसके वजह से यहाँ पे डी टी एस आई का लोगो हटा दिया था। अब इसके अंदर ऑलरेडी है, उसके बावजूद भी नहीं है, तो लिखा होना चाहिए कहीं ना कहीं, आप लिख के दीजिए कि गाड़ी डिजिटल ट्विन स्पार्क वाली है, दोनों साइड आपको स्पार्क प्लग देखने को मिलेगा। थोड़ा सा जैसे आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे आपको इसकी बड़ी सी नई ब्रांड न्यू थ्रोटल बॉडी देखने को मिलेगा। ऊपर जैसे देखेंगे तो ये पाइपलाइन का कनेक्शन है जो इसके फ्यूल पंप से कनेक्ट है और दूसरा पोर्शन इसका जो है इंजेक्टर से कनेक्ट है। नीचे अगर देखेंगे तो यहाँ पे आपको इसका जो है मैग्नेट कॉइल का ये कनेक्शन और ये इसके पिकअप कॉइल का कनेक्शन देखने को मिलेगा। ब्लॉक में अगर देखेंगे तो इसका ई ओ टी यानी इंजन ऑयल टेम्परेचर सेंसर का कंप्लीट कपलर कनेक्शन है और यहाँ पे इस गाड़ी का सेंसर टाइट है। थोड़ा सा जैसे नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको जो है इसके अंदर कंप्लीट इंडिकेशन दिए हुए हैं गियर शिफ्टिंग का। उससे जैसे ही नीचे आएंगे तो आपको गियर लीवर देखने को मिलेगा। उससे नीचे आपको स्टैंड देखने को मिलेगा और स्टैंड के अंदर एक सेंसर टाइट है जिसे आप साइड स्टैंड सेंसर कहते हैं। इसी से हमारी गाड़ी का जो इंजन कट ऑफ होता है। ये गाड़ी का जो है जब भी गाड़ी अगर स्टार्ट रही और उस समय आप गियर को प्रेस कर देंगे, स्टैंड लगा रहेगा, गाड़ी ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगी। सीट को मैं ओपन करूं उससे पहले मैं चाहता हूं कि राइट हैंड साइड से दिखा दूं। राइट हैंड साइड पे अगर देखें तो ये जो इसका पाइप है ये इसके इनलेट साइड पे आ रहा है, इसके चारकोल कैनिस्टर से इसका कनेक्शन होता है। बीच में इसके अटेंशन के लिए पर्ज वाल्व का भी सिस्टम एक जुड़ा होता है, उसके मैकेनिज्म के बारे में ऑलरेडी बहुत सारा वीडियोज बना रखा हूँ। इसके अंदर देखें ये एक सेंसर यूनिट है, इसका कोड अगर बताया जाए पी जीरो वन जीरो सेवन करके कोड बोल के आएगा जब आपकी गाड़ी मिसिंग करेगी। ये मैप सेंसर भी बोल सकते हैं, टीपी सेंसर भी बोल सकते हैं, आईएटी भी सेंसर बोल सकते हैं। एक तरह से ये सेंसर यूनिट है, इसके अंदर सारे सेंसर्स इंक्लूड होते हैं। ऊपर अगर देखें तो आपको दिखाते चलूँ, ये जो है ऊपर इसका इंजेक्टर लगा हुआ है। ई ट्वेंटी आने के बाद से इंजेक्टर और थ्रोटल बॉडी में बड़ा चेंज किया गया company recommended. Right hand side पे क्लच इसका देखने को मिलेगा। इसके अंदर गाड़ी के अंदर किक नहीं आता, किकलेस आती है। यहाँ पे इसके अंदर ऑयल लेवल और उसकी कंडीशन को चेक कर सकते हैं। ये इसका ब्रेक पेडल है, इसका ब्रेक का ये जो एडजस्टमेंट नट दिया हुआ है, इस जगह पे इसका जो है मास्टर सिलेंडर किट लगा हुआ है और यहाँ पे इसके जो है एक कैनिस्टर से पाइपलाइन आता है और इसके बैक साइड से अगर दिखाऊं तो इसका ब्रेक स्विच लगा हुआ है और इसका एक कनेक्शन इसके मास्टर सिलेंडर के टॉप से आता है और दूसरा पाइपलाइन इसके डिस्क कैलिपर तक जाता है।
डिस्क कैलिपर की बात अगर मैं कर ही रहा हूँ तो अगर मैं बताते चलूँ तो यहाँ पे अगर देखें तो वीएस सेंसर इसके बैक साइड से भी कनेक्ट है। ये देखें इसका एक सेंसर का वायर आया हुआ है और जेपीडी प्लेट इसके अंदर भी कनेक्ट है। अब सबसे बड़ा जो कंफ्यूजन माइंड में ये चलता है कि गाड़ी क्या ड्यूल चैनल एबीएस है, तो जी नहीं, गाड़ी सिंगल चैनल एबीएस है, बट एज आ प्रोटेक्शन इसके अंदर एक रिंग दी हुई है। मैं अगर चाहूँ तो डिटेल में बता ही चल बताते चलता हूँ, क्योंकि मैं बताया कि बेसिक से वीडियो आपको बताऊँगा। तो देखिए फ्रंट व्हील से जो कनेक्शन मिलता है, जिससे हमारी गाड़ी एबीएस का जो कंप्लीट मैकेनिज्म वर्क करवाती है और स्पीड मेजरमेंट दिखता है। बैक साइड पे ये जो प्लेट और रिंग दी हुई है, इससे क्या होता है कि रियर व्हील की जो गति है, इसकी स्पीड है, वो इसके ईसीयू और एचईसीयू दोनों के पास भेजता है। कभी कभार क्या होता है कि हमारे जो राइडर भाई होते हैं फ्रंट ब्रेक को ना प्रेस करके रियर ब्रेक को प्रेस करते हैं, जिससे अगर व्हील की गति को इसके एच ई सी यू तक पहुंचाया जाएगा पीछे के व्हील की, तो उससे भी हमारी गाड़ी का एबीएस काम करेगा। तो ड्यूल चैनल एबीएस नहीं है, सिंगल चैनल एबीएस है, बट मेजरमेंट जो इसका मैकेनिज्म है, स्पीड की गति जो है वो यहाँ से भी लेता है। कार्बन फिनिश के साथ यहाँ पे टेल पैनल में आपको 150 का एक स्टिकर देखने को मिलेगा। फ्लेक्सिबल इंडिकेटर इसके बैक साइड पे है। यहाँ पे आपको एक बैक साइड में रिफ्लेक्टर देखने को मिलेगा। नीचे आपको इसका number plate, tail lamp light देखने को मिलेगा। ऊपर इसका बैकलाइट यहाँ पे है। लेफ्ट हैंड साइड भी इस तरह से फ्लेक्सिबल इंडिकेटर आपको देखने को मिलेगा। बैक साइड भी अगर दिखाया जाए तो आपको यहाँ पे एरोग्रिप का एक जो है टायर देखने को मिलेगा, जिसका मैन्युफैक्चरर टीवीएस है, बट टीवीएस बोल के कहीं पे भी इसमें नाम मेंशन नहीं होता बाजाज की गाड़ियों में। अब खुलेगा इसका कंप्लीट सारे सीट पैनल्स वगैरह। मैं सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड के पैनल को ओपन कर लेता हूँ। ये मैंने लेफ्ट हैंड साइड के पैनल को ओपन किया। एंड तक बने रहेंगे तो आपको इसका एग्जॉस्ट साउंड भी सुनाऊंगा। पता चलता है कि इसके एग्जॉस्ट के अंदर भी कंपनी वालों ने बड़ा बदलाव किया है। अब अगर खुद देखें तो आपको अंदर के मैकेनिज्म में काफ़ी चेंजेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे अगर देखें तो ये इसका जो है दूसरे नंबर का फ्यूज बॉक्स है, जिसके अंदर आपको 5 एम्पेयर का एबीएस के लिए और 10 एम्पेयर का चार्जिंग के लिए आपको फ्यूज देखने को मिलेगा। जस्ट ऊपर अगर जाएंगे तो आपको इसके डीएलसी कपलर देखने को मिलेगा, जो E20 आने के बाद पूरी तरह से चेंज कर दिया गया है। तो ये इसका डेटा लिंक कनेक्टर है। जस्ट ऊपर इसका सेल्फ रिले है और इसके अंदर मेन फ्यूज लगा होता है 30 एम्पेयर का। ये अगर फ्यूज यहाँ से गया तो फिर आपकी गाड़ी के अंदर जितने भी सारे सिस्टम है वो वर्किंग के लिए बंद हो जाएगा, कभी भी आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, मीटर में कोई भी लाइट वगैरह ग्लो नहीं करेगा। थ्रोटल बॉडी को आप एक बार अच्छे से देख लें। ऊपर अगर देखें तो आरपीएम को फ्लक्चुएट करवाने से रोकने के लिए इसका स्टार्टर स्टॉपर मोटर लगा हुआ है, जिससे आपकी गाड़ी का आरपीएम जो स्टेबल रहता है। ये इस गाड़ी का यहाँ पे फ्यूज बॉक्स है। यहाँ पे अगर देख लें तो कंप्लीट सारे फ्यूज के जो है डिटेल दिए गए हैं, जिसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। ये इस गाड़ी का एमरॉन की बैटरी है, इसके अंदर एक्साइड की भी बैटरी आती है। चलिए इसके सीट को हम ओपन कर लेते हैं।
बैक साइड के सीट को ओपन करते ही इस तरह से आपको एक रबर का प्रोटेक्शन कवर मिलेगा जिसके अंदर सारी चीज़ें कनेक्ट है। पहले आपको पता होगा डीएलसी कपलर यहाँ होता था, अभी इसके बैक साइड पे यहाँ पे आपको इसका इंडिकेटर फ्लैशर देखने को मिलेगा। लेफ्ट हैंड साइड का इंडिकेटर, राइट हैंड साइड का इंडिकेटर, नंबर प्लेट के लिए लाइट, बैकलाइट के लिए कनेक्शन। और यहाँ पे ये देखें तो इसका चार्जिंग का मेन पॉइंट है जो सीधा बैटरी से जुड़ा हुआ है। ये इसका इनपुट है जो मैग्नेट साइड से इनपुट चार्जिंग इसके पास आता है। यहाँ पे अगर दिखाया जाए तो एक इसका कैपेसिटर कंडेंसर लगा हुआ है जिससे चार्जर के ऊपर ज़्यादा लोड नहीं पड़ता। और ये इस गाड़ी का आरआर यूनिट यानी रेगुलेटर रेक्टिफायर लगा हुआ है। जैसे इस मेन सीट को ओपन करेंगे ना तो यहाँ पे आपको इसका जो है मास्टर सिलेंडर का एक टॉप अप बॉक्स मिलेगा जिसके अंदर से ऑयल जो है आप इसके अंदर फिलअप कर सकते हैं। जैसे थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो बड़ा सा ब्लैक यूनिट यानी इसका जो है चारकोल कैनिस्टर देखने को मिलेगा और चारकोल कैनिस्टर के पाइपलाइन से कनेक्ट आपको पार्ज वाल्व देखने को मिलेगा। और यहाँ पे अगर देखें व्हाइट कपलर कनेक्शन के साथ बैकलाइट का कनेक्शन है। और ये कनेक्शन की जो मैं बात कर रहा था ये इसके रियर वीएस सेंसर का है, यानी बैक साइड जो पीछे व्हील से कनेक्ट है ना इसका व्हीकल स्पीड सेंसर, जिसका कनेक्शन यहाँ पे दिया हुआ है और फ्रंट के व्हील का कनेक्शन फ्रंट से दिया हुआ है। टैंक को ओपन करने के लिए इसके बोल्ट को ओपन कर रहा हूँ और मुझे ये यकीन नहीं होता कि मैं बाजाज की गाड़ी की वीडियो शूट कर रहा हूँ क्योंकि हर नट पे टी वी एस टी वी एस लिखा हुआ। आप मजाक में लीजिए इस बात को, मैन्युफैक्चरर सबका अलग अलग होता है। अभी देखें इसके टैंक को ओपन करें ना तो यहाँ पे आपको जो है ना इसका ईसीएम देखने को मिलेगा जिसके अंदर बड़ा चेंज है। यही सारी चीज़ें आपको कोई नहीं बताएगा। पहले आपको पता होगा इसके अंदर सिम टाइप ईसीएम आता था, जो इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल यूनिट जो था, इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल मॉड्यूल जिसे कह सकते हैं, इंजन कंट्रोल मॉड्यूल कह सकते हैं, वो पूरी तरह से अब चेंज कर दिया गया। मैं राइट हैंड साइड से क्लियर दिखाता हूँ, अब खुद देख लें। पहले की जो मैं 150 ओपन किया था ना साइड स्टैंड सेंसर के बाईपास को लेकर, उसमें सिम टाइप था। मैं लॉक को ओपन कर रहा था तो सिम टाइप वो खुलता था। बट इसके अंदर देखें एक बड़ा सा, जैसे pulsar 125 के अंदर जिस तरह आता है ना प्लाटिना या जो है इसका सिटी 100, सिटी 125, सिटी 125 एक्स में जो ईसीएम आता है एनएस वगैरह में, उसी तरह से दिया गया है। क्योंकि पहले जो सिम टाइप था ना उसमें हेक्स फाइल की काफ़ी समस्या होती थी। गाड़ी के अंदर आप ईसीएम लगाते थे तो हेक्स फाइल का प्रॉब्लम आ जाता था, उसे अपडेट करना पड़ता था। उसको चेंज करने के बाद जो कंपनी ने ये ईसीएम लाया जिसका रिजल्ट हमें लगता है अच्छा होगा। इसके अंदर एक टॉप लिखा हुआ है जिसको ऊपर आपको रखना है। अंदर देखें तो आपको वहाँ पे फ्यूल पंप, ये इसका एच ई सी यू और ये इसका कंप्लीट फ्यूल लेवल सेंसर लगा हुआ है। बाकी अंदर कुछ नहीं है। यहाँ पे इस गाड़ी की अर्थ टाइट है, कभी अगर करंट ना आए या फिर कुछ प्रॉब्लम हो तो ये अर्थ को चेक कर सकते हैं। देखें गाड़ी को पूरी तरह से तार तार कर दिए, पूरी गाड़ी को खोल रखे हैं आप लोग के लिए ताकि आप लोग के पास करेक्ट इन्फॉर्मेशन पहुंचे। सिर्फ ग्राफिक्स में चेंज नहीं है, अंदर भी काफ़ी सारे चेंजेस हैं। अगर आप चाहते हैं pulsar 150 को लेना तो आपके लिए एक बेस्ट चॉइस रहेगा, क्योंकि इसके अंदर जो है काफ़ी फैसिलिटी अब ऐड कर दी गई है, काफ़ी बेहतरीन चीज़ों को इसके अंदर प्रोटेक्शन का एबीएस वगैरह सारा चीज़ मिलता है। आप एक बार देख लें सारी चीज़ें, जब भी लेना हो आप आसानी से ले सकते हैं गाड़ी को। आपको मैंने अंदर की चीज़ों को बता दिया। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको हेल्पफुल भरी जानकारी मिली हो। छोटे-छोटे चीज़ों को मैंने कवर किया, यहाँ तक कि ब्रेक स्विच को, इंडिकेटर को भी मैंने नहीं छोड़ा। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन मिला हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। हर छोटे से बड़े मैकेनिक भाइयों को वीडियो शेयर कर दीजिए ताकि उन लोगों को क्लियरली पता चल सके कि इस 150 के आने के बाद क्या-क्या बड़े बदलाव किए गए हैं। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।